हेलो फ्रेंट। मैं अनामीका, मेरे कीच Lad में आप सभी का evangel है, फ्रेंट्व मैं नम्कीन वुर्मुडा की रेश्पी लेकर आई हूं, इसे विनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी और स्टपटी लगती हैं, तो फ्रेंट्स इस रेश्पी को आप जरूर ट्राइ किजी, अगर आज की मेरी यह मॉर्मुरा नमकिन की रेश्पी आपको पैसेंद आए, तो मेरे चैनल को लाइक किजी, सब्सक्राइब किजी, शेयर किजी और कमिन करना मत भूलिए, को करते हैं, नमकिन मॉर्मुरा बनाने के लिए हमें जो इंग्रिदिेंस लिया है, मुरमुरा, शिंग दाना मुफली का दाना, कडी पत्ता, तेल, राई लाल मिर्ज, हल्दी पोडर, काला नमक, सफेद नमक और और ड्राइव मैंगो यानि की हम्चुर पौडर अब हम गैस के तरफ चलेंगे गैस पे हमने कडाही ले लिया है कैस को हम आन कडेंगे और सबसे पहले उसमें हम तेल डालेंगे तेल को हम अच्छे से गरम होने देंगे चुका है अब हम उसमें मुंफली को भूनेंगे तो तेल जादा गरम नहीं होना चाहिए मेडियम गरम होना चाहिए उसी में हम ये मुंफली डालेंगे और मेडियम फ्लेम पे हमसे 3-4 मिनट तक भूनेंगे, जिससे ये क्रिष्पी हो जाए ये को मेडियम फ्लेम पे 3-4 मिनट तक हूना है, मुंखली में हल्की हल्की क्रेके आ गये हैں यानि कि ये क्रिश्पी होना चाहिए, आप थोड़ा देख लीजिएगा, कर नियू चलाते रहना है, नहीं तो क्या होगा, उपर से मुंफली जल जाएगी, और अंदर से ये कुर्कुरी नहीं हो पाएगी, तो ऐसे हम मुंफली को फ्राइ कर लेंगे, अब हम क्या करेंगे, गैस के फ्लेम को आफ कर लेंगे, और एक प्लेट लेंगे, इसमें हम थोड़ा थोड़ा मुंफली, ऐसे टेरा करके, तेल को गिरा देंगे, और प्लेट में निकाल देंगे, ऐसे हम थेरा करके, प्लेट में निकाल देंगे, सारे मुंफली के दाने को निकाल लिया है, अब अब हम क्या करेंगे एक कटोडी में जो एक्ष्ट्रा तेल है उसे निकाल देंगे और थोड़ा सा हम तेल ले लेंगे अब हमें ज्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है तेल को फिर से हम गाठी कर लेंगे और उसमें हम डालेंगे एक सुखी लाल मिर्च तो हमने चाल दिया है एक राई तो हमने बारिक वाला राई दिया है आपके पास जो अब लेवल है डालिये और इसे हम हलका सा चटकने देंगे ज्यादा जलने नहीं देना है राई चटक चुका है अब हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता चुट हेर सारा हमें कड़ी पत्ता डालना है अब देख सकते हैं कड़ी पत्ता लाल मिर्च राई सब भून चुका है अब इस स्टेज पे हम डालेंगे हल्दी पौडर तो हमें कलर पीला करना है इसके लिए यहाँ पे हल्दी पौडर डालेंगे तो आधा समझ हल्दी पौडर डालेंगे और इसे चला लेंगे गैस का फ्रेम एकदम श्लो कर देना है नहीं तो हल्दी जल जाएगा अब हम इसमें डालेंगे मुर्मूरा तो हम थोड़ा-थोड़ा मुर्मूरा डालके ऐसे मीक्स करते जाएंगे जिसे साड़े मुर्मूरे में हल्दी का कलर अच्छे से लग जाए और अच्छे से हम एक से दो मिनट का इसे चला लेंगे आप देख सकते हैं हमने हलवी के साथ मुड़ मुड़े को अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसमें डालेंगे फ्राइक या हुआ मुंफली का दाना और इसके उपर हम डालेंगे एक चमच काला नमक आप टेस्ट के निशार डालिएगा वान फोर्स चमच सफिर नमक एक चमच हम लाल मिक्च पौडर डालेंगे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा कम कर दीजिए लेकिन चटपटा बनाना है तो मिक्ची मादवा थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए अब हम इसमें डालेंगे एक चमच अमचुड पौडर और साथी इंग्रिलियंच को हम धीरे धीरे अच्छे से मिक्स करेंगे कडाही भर चुकी है इसके लिए में धीरे धीरे चला रही हो आपकी कडाही बड़ी हो तो आराम से चला सकते हैं तो आप देख सकते हैं हमने सारे इंग्रियंच को अच्छे से मिक्स कर लिया है कितनी बढ़ियां चटपटी अपनी मसाले दार नमकीन मुर्मुरा तयार हुआ है अब हम गैस के फेम को आफ कर लेंगे और इसे दो मिनल तक कडाही में ही छोड़के फिर हम सर्व करेंगे हमने इसकी प्लेटिंग कर ली है आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां चटपटी नमकीन मुर्मुरा बनकर तयार हुआ है हमने मुर्मुरा की प्लेटिंग कर ली है, आप ध्यान से देखिए कितनी जल्दी चटपटी नमकीन मुर्मुरा बनकर तयार हुई है एक खाने में तो बेजोड लगता ही है और टाइम भी बहुत कम लगता है इसकी खासियत है कि बच्चे बड़े बहुत पसंद करते हैं तो कभी भी लाइट भूख हो या चाय के साथ मन हो तो हमें मुर्मुरा बना के फटा फट सर्थ कर सकते हैं और इसे हम ठंधा करके टबबा में रखके 10 से 15 दिन तक नास्ते में ले सकते हैं कि खाड़ा नहीं होता है और टेस्ट जैसे के तैसे बड़कडा रहता है तो फ्रेंग्स इस नमकीन को आप जड़ो ट्राइ कीजिए अगर आज की मेरी ये मुर्मुरा नमकीन की रेश्पी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्स्क्राइब कीजिए सेर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए नहीं नियवाद